नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C KUSUM NET CLASSES में। तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एम फिल एवं PhD Admission 2021 के बारे में। तो यदि आपने अब तक पीएचडी में एडमिशन नहीं लिया है तो वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं आ, किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें हैं। तब आप यहाँ से देख सकते हो residential, non residential PhD programme, medical anatomy में आठ है, मेडिकल बायोकेमिस्ट्री में तीन है, कम्युनिटी मेडिसिन में तीन है, रेडियो डायग्नोसिस में, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में, फार्माकोलॉजी में, फिजियोलॉजी में। इस तरीके से आप तमाम तरह के सब्जेक्ट में सीटें देख सकते हैं। हम लोग बात करते हैं बोटनी में देखें तो इसे कंप्यूटर साइंस में तेरह है, केमिस्ट्री में चौदह है, फिजिक्स में पाँच है, मैथमेटिक्स में बीस है, बायोटेक में छः है, जूलॉजी में आठ है, फार्मास्यूटिकल साइंसेज में तीन है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में दो है, होटल मैनेजमेंट में एक है, फिजिकल एजुकेशन में दो है, लॉ में तीन है, फाइन आर्ट्स में दस है, मैनेजमेंट में सत्रह, कॉमर्स में आठ है, आर्ट एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स में चौदह है and fashion and textile designing में दो है, होम साइंस में दो है and journalism and mass communication की बात करें तो इसमें एक सीट है। ड्यूरेशन मिनिमम तीन साल आपको लगेगा पीएचडी करने में। एलिजिबिलिटी पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए और रिलैक्सेशन पाँच परसेंट का जो कि सभी विश्वविद्यालय में मिलता है S C, S T and O B C candidate के लिए, यानी कि मास्टर में मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए। And M Phil and PhD integrated programme भी होता है। यहाँ पर इंटीग्रेटेड प्रोग्राम में एजुकेशन है जिसमें नौ सीट है, फिजिकल एजुकेशन में दो है, लॉ में छः है, जर्नलिज्म एंड मास कॉम में दो है, जूलॉजी में दो है, मैथमेटिक्स में छः है एंड लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में चार है। एम फिल एवं पीएचडी इंटीग्रेटेड प्रोग्राम चार साल का होता है। एलिजिबिलिटी बिल्कुल सेम होगा पचपन परसेंट मार्क्स के साथ। एप्लीकेशन फॉर्म के लिए कितना फ़ी देना होगा उसकी बात करें तो आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा पंद्रह सौ रुपये का। और किसके फेवर में? Swami Vivekananda Subharti university, payable at Meerut. यह यूनिवर्सिटी दरअसल मेरठ में लोकेटेड है। एंड सत्ताईस फरवरी तक आप फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है। फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है सत्ताईस फरवरी है। एंड uh, आपका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा, जो लोग you ji C net वगैरह नहीं किए हैं, जे आर एफ जिनके पास नहीं है, नेट जिनके पास नहीं, उन्हें टेस्ट देना होगा। तो पाँच मार्च को आपका टेस्ट होगा, ऑनलाइन मोड में टेस्ट होगा, ठीक है। वेबसाइट आप देखते रहिएगा ताकि कोई और नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप देखते रहिएगा ताकि ये लोग कहाँ एग्जामिनेशन वगैरह कंडक्ट करवाएंगे। एंड uh, उसके बाद इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और जो लोग U G C J R F हैं, सी एस आई या नेट हैं या स्लेट हैं या गेट हैं या एम फिल किए हैं, उन लोगों को यहाँ पर टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं होगी, वो लोग एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे। आगे बात कर लेते हैं, कॉन्टैक्ट पर्सन की बात करते हैं। तो यहाँ पे आप किसी तरीके का कोई क्वेरी हो तो आप यूनिवर्सिटी में बात कर सकते हैं, यहाँ पे नंबर दिया है। टेस्ट पैटर्न की बात करें तो 100 क्वेश्चंस होंगे, 100 क्वेश्चंस, 50 आपके रिसर्च मेथोडोलॉजी से होंगे एंड 50 सवाल आपके सब्जेक्ट से होगा जिसमें आपने मास्टर डिग्री हासिल की है। प्रोसीजर की बात करें तो आप कैसे करोगे, यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के आप यहाँ से आ, आ, कर सकते हैं। आ, कैसे जाएंगे आप ऑफिशियल वेबसाइट पे देख लीजिए, यहाँ पे दिया हुआ है सुभारती डॉट ओ आर जी, यह दरअसल ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ से चले जाइएगा और यहाँ से जा कर के आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और उसके बाद फिर आगे का फॉर्म आप भर लेंगे। ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट आप देख लीजिए W W W dot Subharti D D E dot com. यहाँ से आप क्वेरी पे नंबर वगैरह पे बात कर सकते हो। विश्वविद्यालय के नाम की बात करें तो यह सुभारती यूनिवर्सिटी है, पूरा नाम है स्वामी विवेकानंद सुभारती यूनिवर्सिटी, मेरठ में लोकेटेड है। सो गाइज, इस वीडियो में इतना ही। हाँ, इस तरीके के इन्फॉर्मेशन से खुद को अपडेट रखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you very much to watch this video.